ओम शांति। आज 27 जून 2022 है। बाबा हम सभी को कहते हैं लकी सितारे, उम्मीद के सितारे, सफलता के सितारे। हर सितारे में अपनी एक दुनिया है और जैसा वो सितारा है वैसी ही वो दुनिया है। तो कैसे हम उस सितारे की पहचान कर सकते हैं कि ये कौन सा सितारा है? इस विषय पर आइए जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। आप एक एक मास्टर रचयिता हो। मास्टर रचयिता अपनी रचना से भी अपनी पावर को परख सकते हैं। जैसा बीज होता है वैसा ही फल निकलता है। अगर बीज पावरफुल नहीं होता है तो कहाँ-कहाँ फूल निकलेंगे, फल निकलेंगे, लेकिन स्वीकार करने योग्य नहीं होंगे। अगर बीज पावरफुल नहीं है तो रचना भी जो पैदा होती है वह स्वीकार करने योग्य नहीं होती। हम सभी भक्ति मार्ग से होकर के ही ज्ञान मार्ग में आए हैं। हम सभी को इसका कभी ना कभी अनुभव होगा कि जब भी परमात्मा के ऊपर, भगवान के ऊपर कोई भी फूल या कोई भी फल चढ़ाया जाता है तो उसको पहले परखा जाता है। वो कहीं से खंडित तो नहीं, कहीं से मुरझाया हुआ तो नहीं, कहीं सड़ा हुआ तो नहीं, कहीं कोई कीड़ा तो लगा हुआ नहीं है। और जब वो इन परख की कसौटियों पर खरा उतरता है तभी वो फूल परमात्मा पर अर्पित किया जाता है। ऐसे ही हम सब आत्माएं भी स्वयं वैसा फूल बन चुके हैं और अन्य आत्माओं को भी फूल बना रहे हैं, अर्थात परमात्मा पे अर्पित करा रहे हैं। लेकिन हम सब मास्टर रचयिता हैं। जैसी हमारी रचना है, अगर हमारी रचना परमात्मा को चढ़ाने लायक है, अर्थात अर्पित करने लायक है, समर्पित बुद्धि है, तो उससे हमारी पावर का पता चलता है। यही विशेषता मम्मा की, दादियों की रही। उन्होंने वो वारिस क्वालिटी आत्माएं निकाली जिन्होंने आगे चलकर यज्ञ में बहुत सारे कार्य संपन्न किए, वारिस खुद भी बने और अन्य को भी वारिस बनाया।
तो अगर हमारे अंदर शक्ति है तो वैसे ही हमारी रचना होती है, अर्थात जैसा सितारा वैसी ही उसकी दुनिया। तो आज बाबा ने अपनी सफलता को परखने के लिए हमें एक बहुत अच्छी कसौटी दी है। हम सभी सेवा तो करते हैं, लेकिन हमारी सेवा किस क्वालिटी की है? केवल उसमें लोग आकर के प्रशंसा करके जा रहे हैं या सच में उससे परमात्मा को अर्पित होने वाले फूल निकल रहे हैं? ये हम अवश्य चेक करें और चेक करके अपने पुरुषार्थ को और सेवा की विधि को चेंज करें। ओम शांति।